भजन सहिता अध्याय 27 यहोवा परमिश्वर मेरी जोती और मेरा उद्धार है। मैं किस से डरू? यहोवा मेरे जीवन का दुरुढ गढ़ट है रहा है। मैं किसका भाय खाऊ? जब कोकर्मियों ने जो मुझे सताते और मुझी से बैर रटते थे, मुझे खा डालने के लिए म मुझ पर चढ़ाई की थी, तब वे ही ठोकर खा कर गिर पड़े, चाहे सेना भी मेरे विरुद्ध च्छावनी डाले, तो भी मैं न डरूंगा, चाहे मेरे विरुद्ध लढ़ाई ठंजाए, उस तशा में भी मैं हियाव बांधे निश्चित रहूंगा। एक वर मैंने यह यहवा से मांगा है, उसी की यतन में लगा रहूंगा, कि मैं जीवन भर यहवा के भवन में रहने पाऊं, जिससे यहवा की मनोहरता पर तुरुष्ट लगाए रहूं, और उसके मंदिर में ध्यान किया करो, क्योंकि वह तो मुझे विपत्ति के दिन में अपने मंड़त में चिपा रखेगा, अपने तंबु के गुपतस्थान में वह मुझे चिपा लेगा, और चटान पर चढ़ाएगा, अब मेरा सिर मेरे चारो और के शत्रों से उचा होगा, और मैं यहवा के तंबु में जैजकार के साथ बलिदान चढ़ाऊंगा, और उसका भजन गाऊंगा, हे यहवा मेरा शब्द सुन, मैं पुकारता हूँ, तु मुझे पर अनुग्रह कर और मुझे उत्तर दे, तुने कहा है कि मेरे दर्शन के खोजी हो, इसलिए मेरा मन तुझसे कहता है कि हे यहवा तेरे दर्शन का मैं खोजी रहूँगा, अपना मुख मुझे न चिपा, मेरे माता पिता ने तो मुझे छोड़ दिया है, परंतु यहवा मुझे समाल लेगा, हे यहवा अपने मार्ग में मेरी अगुवाई कर, और मेरे द्रोहियों के कारण मुझको चवरस रास्ते पर ले चल, मुझको मेरे सताने वालों की चापर न छोड़, क्योंकि जूटे साक् जो उपदरो करने की धुन में है, मेरे विरुद्ध उठे है, यदि मुझे विश्वास न होता कि जीवतों की पृत्वी पर यहवा की भलाई को देखूंगा, तो मैं मुर्चित हो जाता, यहवा की बाट जोता रह, ही याव बांध, और तेरा रधय दुर्ध रहे, हाँ, यहवा ही की बाट जोता रह,